अगर वहाँ एक चत से दूसरी चत पर कूदता है और उसको दूसरी चत पर कुछ खतरा मालूम होता है तो वहीं से वहाँ वापसी हो जाता है जहिंद का जी नाम मेरा आदिल है और राजयान वो लोगस की नाम से चोटा सा यूटूब चैनल है जिस पर मैं डेली एक लोग डालने की कोशिस करता हूँ और डालता भी रहता हूँ आज मैं पहुंचा हूँ अरावली के जंगल में और आज यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ लंगूर यह देखेगा यह आप सामने से देख पा रहे हैं यहाँ लंगूर है गाईस इनने को आज हम आपको दिखाने वाले हैं बहुत से दोस्तों को नहीं पता होगा गाईस जो लंगूर होता है इसके अंदर एक खुबी होती है वहाँ खुबी क्या होती है लंगूर अगर एक चट से दूसरी चट पर कुद रहा है और उसको दूसरी चट पर कुछ खतरा मलूम देता है खतरा महसूस देता है या उसको दिखाई देता है कुछ भी तो वह है उसको देखकर बगएर बिना चट पर बैठे दूसरी चट पर जाए ही वापसी हो जाएगा अल्हा ने लंगूर के अंदर ऐसी ताकत दी है यह देखे गाईज आप देख रहे हैं सामने से यह लंगूर है और यहाँ पर फिलाल इनको बिस्किट खिला रहे हैं जो दोस्ति यहाँ पर घूमने आते हैं अजमेर सरीप के अरावली के जंगल में यह देखे काफी जादा लंगूर है यहाँ पर गाईज जो बिस्किट हैं सेल कर रहे हैं जो यहाँ पर अजमेर के ही रहने वाले बंदे हैं वह यहाँ यहाँ पर सेल करते हैं बिस्किट को यह देख सकते हैं गाई आप लंगूर काफी तगड़ी पूँच होती है इसके लंबी पूँच होती है गाई यह देखे गाई काफी जबरदस्त यहाँ पर दिख़ए दे रहे हैं यहां पर यह पेड़ खड़े हैं जो पहाड़ी में यहां पर यह लंगूर है गाइस काफी अच्छा लगता है जब किसी जानवर को देखते हैं ऐसे यह देखे कुछ भी नहीं कहा रहे हैं कुछ भी खत्रा नहीं है इनसे और देखे यहां पर बच्चे हैं हाथ में लेकर इन वरदस्थ थे गाईज तो फेले गाईजे मेरा चोटा सा वलोग था जो मैंने आपको औरायुली के जंगल से दिखाया जो अजमेर सरीफ में पढ़ता है साइधा आपको ये छोटा सा वलोग मेरा पसंद आया होगा पसंद आया तो इसे अपने दोस्तों पर शेयर करें इसे अ आपको ये टेकर वा पने कल दो रखकी जाला हब पास्टा आमें आपको ये जिल्द के जाला हफ इस